हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग bihar school teacher 3.0 के लिए बिहार सामान्य ज्ञान का पार्ट वन कंप्लीट करेंगे, जिसमें से हम लोग थर्टी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पढ़ेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। चलिए देखते हैं, यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछा गया है। पहला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, बिहार दिवस कब मनाया जाता है? बिहार दिवस कब मनाया जाता है? इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा 22 मार्च को। कब मनाया जाता है बिहार दिवस? 22 मार्च को। दूसरा क्वेश्चन बहुत ही आसान क्वेश्चन है, यहाँ पे पूछा गया है, बिहार की राजधानी कहाँ है? सभी को मालूम होगा बिहार की राजधानी क्या है, तो बिहार की राजधानी है पटना। बिहार की राजधानी क्या है? पटना है। अब यहाँ पे तीसरा क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार का उच्च न्यायालय है। बिहार का जो उच्च न्यायालय है वो भी स्थित कहाँ पे? पटना में स्थित है। उसके बाद यहाँ पे चौथा क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार की राजकीय भाषा है। बिहार की जो राजकीय भाषा है तो प्रथम भाषा कौन सी है? हिंदी। और दूसरी भाषा के अंतर्गत कौन सी आती है? वह उर्दू आती है। तो यहाँ पे हमारा ए ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि बिहार की राजकीय भाषा कौन कौन सी है? हिंदी और उर्दू। उसके बाद यहाँ पे फाइव नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार का राजकीय वृक्ष है। बिहार का राजकीय वृक्ष है पीपल। कौन सा पेड़ है? पीपल पेड़। अब यहाँ पे सिक्स नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार का राजकीय पुष्प कौन सा है? बिहार का राजकीय पुष्प है गेंदा। कौन सा पुष्प है? गेंदा पुष्प। उसके बाद यहाँ पे सेवन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार का राजकीय पशु है। बिहार का राजकीय पशु कौन सा है? तो वो है बैल। कौन सा पशु है? राजकीय पशु बैल। अब यहाँ पे आठवां क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार का राजकीय पक्षी है। बिहार का राजकीय पक्षी कौन सा है? तो वो है गौरैया। कौन सा है पक्षी? राजकीय पक्षी गौरैया। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, नाइन नंबर क्वेश्चन है, बिहार में प्रमंडलों की संख्या कितनी है? बिहार के प्रमंडल कितने हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बिहार में प्रमंडलों की संख्या है नाइन। कितनी है? नाइन। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार का जिला का, बिहार का जिला है मतलब बिहार में कितने जिले हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा थर्टी एट जिले। कितने जिले हैं बिहार में? थर्टी एट जिले हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, बिहार का अनुमंडल है, मतलब बिहार में अनुमंडलों की संख्या कितनी है? तो बिहार में अनुमंडलों की संख्या है एक सौ एक। कितनी है? एक सौ एक है। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार में विश्वविद्यालयों की संख्या है। बिहार में विश्वविद्यालयों की संख्या कितनी है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ट्वेंटी वन। बिहार में विश्वविद्यालय की संख्या इक्कीस है। अब यहाँ पे थर्टीन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है। बिहार में सर्वाधिक जनसंख्या वाला जिला है पटना। कौन सा जिला है? पटना जिला है। उसके बाद यहाँ पे फोर्टीन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला है। बिहार में सबसे कम जनसंख्या वाला जिला है शेखपुरा। कौन सा जिला? शेखपुरा जिला। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, बिहार में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला है। बिहार में सबसे कम लिंगानुपात वाला जिला है वो है मुंगेर जिला। कौन सा? मुंगेर जिला। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, बिहार में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है। बिहार में सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला है गोपालगंज। कौन सा? गोपालगंज। अब यहाँ पे सेवनटीन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है। बिहार में सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा रोहतास जिला। कौन सा जिला? जो रोहतास जिला है वो सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है बिहार का। उसके बाद एटीन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार में सबसे कम साक्षरता वाला जिला है। बिहार में सबसे कम साक्षरता वाला जिला है वह पूर्णिया जिला। कौन सा जिला? पूर्णिया जिला। अब यहाँ पे नाइनटीन नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला है। बिहार में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला है वह है किशनगंज। कौन सा? किशनगंज जिला। उसके बाद यहाँ पे ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार में सबसे कम वर्षा वाला जिला है। बिहार में सबसे कम वर्षा वाला जिला है औरंगाबाद। कौन सा जिला? औरंगाबाद जिला।
नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ में पूछा गया है, बिहार में सबसे ठंडा वाला जिला है, मतलब सबसे ठंडा जिला कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा गया जिला। कौन सा? गया जिला जो है सबसे ठंडा जिला है बिहार का। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार में सबसे बड़ा नगर है। बिहार का जो सबसे बड़ा नगर है वो है पटना नगर और यह बिहार की राजधानी भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, मूल रूप से बिहार शब्द का अर्थ है। बिहार शब्द का अर्थ होता है बौद्ध मठ, और यहाँ पे बौद्ध मठों की बहुत ज़्यादा संख्या होने की वजह से भी इसका नाम क्या पड़ा था? बिहार पड़ा था। तो यहाँ पे ए ऑप्शन जो है बिल्कुल ही सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन है, बिहार में नमक सत्याग्रह आरंभ हुआ। बिहार में जो नमक सत्याग्रह की शुरुआत हुई थी वो हुई थी पंद्रह अप्रैल 1930 को, पंद्रह अप्रैल 1930 को। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है, ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, बिहार का पृथक प्रांत के रूप में गठन की मांग प्रस्तुत की गई। बिहार के जो पृथक प्रांत के रूप में गठन की मांग प्रस्तुत की गई थी 1906 में। कब की गई थी? 1906 ईस्वी में की गई थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, बिहार का मुगल साम्राज्य के प्रांत के रूप में गठन हुआ। बिहार का जो है मुगल साम्राज्य के प्रांत के रूप में गठन हुआ था 1580 में। कब हुआ था? 1580 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, बिहार विधानसभा में वर्तमान में कितने सदस्य हैं? बिहार विधानसभा में वर्तमान में सदस्यों की संख्या है 243। कितनी है? 243 है। अगला क्वेश्चन यहाँ से पूछा गया है, बिहार में लोकसभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं? बिहार में लोकसभा के लिए चुने जाने वाले सदस्यों। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, पटना उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई? पटना उच्च न्यायालय की स्थापना हुई थी 1916 में। कब हुई थी? 1916 में हुई थी। और यहाँ पे अब थर्टी नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, बिहार में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? तो बिहार में राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सोलह सीटें हैं। कितनी है? सोलह सीटें हैं।